अक्सर जो ये प्रश्न हर किसी के मन में आया होगा और आज भी जो है जो छोटे छोटे बच्चे हैं, जो छोटे क्लासेस में जो बच्चे पढ़ते हैं, उनके मन में भी ये प्रश्न आता होगा कि क्या होगा यदि पृथ्वी के आर पार एक सुरंग बना दी जाए और उसमें कूदा जाए, मतलब उसमें अगर हम कूद जाएं तो क्या हम पृथ्वी के आर पार निकल जाएंगे। तो ये प्रश्न जो है आपके मन में भी कई बार आएगा, जो बड़े लोग हैं, जो बड़ी क्लासेस में जो बच्चे पढ़ रहे हैं और जो छोटे छोटे बच्चे हैं अभी जो एट्थ नाइन्थ टेंथ क्लास में पढ़ रहे हैं, जिनको थोड़ा समझ आ गई है साइंस की, उनके दिमाग में भी ये क्वेश्चन आएगा कि अगर ऐसा हो तो क्या होगा, क्या हम अगर पृथ्वी के ऊपर से कूदें तो क्या हम पल्ली पार मतलब दूसरी पार निकल जाएंगे। तो ये प्रश्न अक्सर जो है बच्चों के मन में आता है और ये बड़ों के मन में कई बार ये प्रश्न आ जाता है। जो नॉन साइंस बैकग्राउंड वाले लोग हैं उनके मन में भी ये प्रश्न है कि अगर पृथ्वी में एक सुरंग कर दी जाए तो क्या हम पल्ली पार निकल जाएंगे, यानी कि दूसरी तरफ निकल जाएंगे। तो दोस्तों एंड स्टूडेंट, स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel Guruji for high school में। तो आज के इस video में हम लोग इसी पर चर्चा करेंगे और इसी क्वेश्चन का जो एक क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ है इसका सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करेंगे और जानेंगे कि क्या होगा यदि हम पृथ्वी के आसपास सुरंग बना करके उसमें कूदा जाए। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। देखिए, प्रश्न ये था कि पृथ्वी के यदि आर पार सुरंग बना दी जाए तो क्या हम पृथ्वी के दूसरी तरफ निकल जाएंगे। मान लीजिए आपकी पृथ्वी है, पृथ्वी थोड़ा ध्यान से देखिएगा कि आपकी पृथ्वी पे सुरंग जब आप बनाएंगे तो आपको सुरंग ऐसे दिखेगी यहां से, क्योंकि आप पृथ्वी के ऊपर यानी कि अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष में जब आप रहेंगे तो वहां से देखेंगे तो जो सुरंग बनाई जाएगी पृथ्वी के अंदर वो इस तरह से दिखाई जाएगी, ठीक है, बिल्कुल दूसरी तरफ। लेकिन समझने के लिए हम फिलहाल ये मान लेते हैं कि वो सुरंग हम इस तरह से यहाँ पर बनाते हैं, इस तरह से वो सुरंग हम, हम बना देते हैं ये, ठीक है। ये यहाँ से कूदेगा और ये, ये इसका सेंटर हो गया, ये वाला क्या हो गया, इसका सेंटर हो गया। अच्छा, सबसे पहली बात यह है कि पृथ्वी के दोनों तरफ सुरंग बनाना मुमकिन नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है। अगर आप खोद भी देते हो मान लो, तो आप फिर भी खोदने के बाद आप उस सुरंग में नहीं जा सकते हो, क्योंकि वैसे भी देखो 80 फीट के आसपास, 90 फीट के आसपास पानी में पानी निकलता है, पानी आपको पता है पृथ्वी के अंदर पानी है, ठीक है। चलो जैसे कैसे आप वो पानी भी अगर पार कर लोगे तो और नीचे जाओगे तो आपको पृथ्वी के अंदर जो है मैग्मा, लावा जो होता है उसको क्या करना पड़ेगा, फेस करना पड़ेगा, तो उसको पार करके तो संभव ही नहीं है। लेकिन चलो हम फिर भी ये सारी चीज़ें हम लोग दरकिनार कर देते हैं, मान लो फिर भी ये सारी चीज़ें हम लोग नेगलेक्ट कर देते हैं, फिर भी हमने क्या कर दिया, पृथ्वी के चारों तरफ, पृथ्वी के इस ओर छोर से छेद करते करते गया और दूसरी तरफ हमने उसको क्या कर दिया, छेद बाहर निकाल दिया। तो एक छेद यहाँ से, एक छेद यहाँ से, तो इस ढंग से आपका prithvi ke bechon beech एक सुरंग बन गई है, ठीक है। अब प्रश्न यह आता है कि अगर हम यहाँ से कूदें तो क्या हम यहाँ से करते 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 यहाँ से बाहर निकल जाएंगे। अगर माना कोई इंसान इस यहाँ से अगर नीचे कूदता कूदता है तो क्या वह इंसान यहाँ से बाहर निकल जाएगा? जैसे अक्सर सभी के उसमें ये प्रश्न होता है कि बंदा अगर यहाँ से कूदेगा तो क्या यहाँ से वो नीचे अगर आते जाए ऐसा करके तो यहाँ से नीचे कूद जाएगा? तो यही प्रश्न है, प्रश्न सबके मन में। तो इस प्रश्न का जवाब यह है कि अगर कोई भी इंसान या कोई भी वस्तु अगर यहाँ से अगर पृथ्वी के इस Tunnel से, इस सुरंग से अगर नीचे चले जाए, सभी चीज़ों को दरकिनार करते हुए कि लावा भी नहीं है, मैग्मा वगैरह कुछ नहीं है, तापमान वगैरह कुछ नहीं है, तो वो यहाँ से करते हुए करते हुए दूसरी तरफ आता है और क्या वहां से बाहर निकल जाएगा? ये मेन प्रश्न है। तो इसका आंसर देखो कि जब वो यहां से बंदा आएगा, यहां से तो वो जैसे कैसे तो आएगा, जो गुरुत्व जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है उसके अधीन वो यहां से होता है यहां तक आएगा। लेकिन उसके बाद ये होगा जब वो यहां से नीचे जाएगा, मान लो किसी कारण वो यहां तक पहुंच गया, लेकिन यहां से वो स्वतः बल जो उसका अपना खुद का बल है, खुद का फोर्स है, यदि वो उसके अंतर्गत यदि अगर गति कर रहा है तो वो जैसे ही यहाँ पर पहुंचेगा, यहाँ से फिर दोबारा वो वापस यहीं यहीं आ जाएगा सेंटर पे। कहने का मीनिंग है कि यहाँ से जब वो नीचे आएगा और करते हुए जब यहाँ पहुंचे तो यहाँ से वापस वो यहाँ चले जाएगा। तो मतलब ये निकलता है, सार ये निकलता है कि कोई वस्तु, कोई इंसान यदि यहाँ से करते हैं एक छोर से होते हुए, उस Tunnel से होते हुए यदि दूसरे छोर पर पहुंचे तो क्या वो अंतरिक्ष में गिर जाएगा? नहीं, वो अंतरिक्ष में नहीं गिरेगा। बशर्ते शर्त यह है कि सब्जेक्ट है कि वो जो गति कर रहा है वो उसको अपना स्वतः बल हो, यानी कि जो उसका अपना खुद का फोर्स है उस फोर्स से गति कर रहा है। यदि उस पर कोई एडिशनल फोर्स लगाया गया, यानी कोई एक्स्ट्रा या कोई अतिरिक्त बल लगाया गया, तो उस केस में लगे, उस केस में वो अंतरिक्ष में गिर सकता है, अंतरिक्ष में जा सकता है। लेकिन स्वतः बल जो नेचुरल बल के कारण वो गति कर रहा है, उस बल के अंतर्गत यदि गति कर रहा है तो इस छोर पर पहुंचने पर पुनः क्या होगा, वो वापस सेंटर की तरफ वापस आ जाएगा। तो अगर वो स्वतः बल करे तो ऐसे ऊपर नीचे गति करता रहेगा, यानी कि यहां आएगा तो यहां से वापस यहां यहां गिर जाएगा और यहां से तो खैर गिर ही रहा था, ठीक है। तो अब कारण है कि ऐसा क्यों? पहला क्वेश्चन, पहला जो डाउट था आप लोगों का कि अगर वो यहां तक पहुंचे तो अंतरिक्ष में गिरेगा, दूसरी तरफ निकलेगा? नहीं, वो दूसरी तरफ नहीं निकलेगा, वो वापस पृथ्वी के सेंटर की तरफ क्या होगा, गिर जाएगा। अब इसका कारण क्या है? दूसरा पार्ट आता है कि इसका कारण क्या है कि वापस वो सेंटर यानी कि केंद्र की तरफ गिर जाता है। तो इसका सिंपल सा कारण है, इसका जो यहां से वापस वो सेंटर पर गिरने का जो कारण है वो कारण यह है कि इस पर एक पृथ्वी की पृथ्वी की ओर से, पृथ्वी यानी कि जो हमारी जो धरती है उसकी ओर से एक अभिकेंद्रीय बल कार्य करता है जो कि वापस इसको यहाँ फेंक देता है। जो अभिकेंद्रीय बल होता है उसमें क्या होता है, पृथ्वी का खुद का अपना गुरुत्वाकर्षण बल भी होता है, जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है वो भी होता है, और एक पृथ्वी पृथ्वी के पे के पास अपना आप एक अभिकेंद्रीय बल भी होता है जो कि उसको हर एक वस्तु को सेंटर की तरफ फेंकने की कोशिश करता है। चलिए इसको मैं आपको समझाता हूं कैसे।
आपने सैटेलाइट्स देखे हुए, उपग्रह जो होते हैं जो पृथ्वी के चारों तरफ घूमते हैं, मतलब जो मैन मेड, जो ह्यूमन मेड जो सैटेलाइट्स हैं, रॉकेट के थ्रू थ्रू हम लॉन्च करके ऊपर अंतरिक्ष में भेज देते हैं। तो आपने देखा होगा वो क्या करते हैं, पृथ्वी के चारों तरफ क्या गति करते हैं। तो पृथ्वी के चारों तरफ वो गति क्यों करते हैं, उसका रीजन यही है क्योंकि जब वो वो एक कक्षा में, इस पृथ्वी हमारे पास ये पूरी एक पृथ्वी है, तो वो एक कक्षा में क्या करता है, गति करता है। इस अभिकेंद्र बल पर मैंने आपको एक वीडियो बनाया हुआ था शायद, इसमें क्या होता है, जब वो सैटेलाइट देखो ऐसे में गति कर रहा है, यहाँ पर माना वो सैटेलाइट है आपका, वो सैटेलाइट ढंग से गति कर रहा है, माना ये वो सैटेलाइट है, माना वो सैटेलाइट है, तो वो सैटेलाइट क्या होता है, स्वतः जो उसका फोर्स है उस फोर्स से क्या करता है, मतलब बैटरी से चलता होगा या जब भी उसकी बैटरी है, सूरज सौर ऊर्जा है, उससे जो उसको फोर्स मिलता है, उस फोर्स से वो क्या करता है, अपने लंबवत दिशा में कार्य मतलब आगे बढ़ता है, वो इधर को आगे बढ़ता है, उसको तो इधर गिर जाना चाहिए, लेकिन क्या होता है, पृथ्वी उस सैटेलाइट पे एक फोर्स अंदर की तरफ गिरा दिया, यानी कि वो अंदर की तरफ कोशिश करती है कि ये जो सैटेलाइट है वो मेरे सेंटर में गिर जाए। ये हर एक उपग्रह का, हर एक सैटेलाइट, हर एक जो हमारे पास ग्रह हैं उनका क्या होता है, एक नेचर होता है, एक गुण होता है। अब ये गुण आया कहाँ से, ये ओरिजिन है, मूल है। जैसे कि मैंने प्रत्येक video में बताया है कि मूल मूल की जो खोज है वो कभी भी जो है साइंस नहीं कर सकता है। ये अभिकेंद्र बल आया कहाँ से, ये नेचुरल है, ठीक है। तो वो क्या करता है, वो उतना ही जितना फोर्स, और इसी जो ये फोर्स है इसके बराबर क्या होता है, उतना ही फोर्स जो है अंदर की तरफ भी लगता है। तो जितना फोर्स बाहर की तरफ उतना ही फोर्स अंदर की तरफ। तो चीज जो होगी, जो वस्तु होगी ना वो तो बाहर गिर पाएगी ना अंदर गिर पाएगी, तो वो अपने ही जगह पर गतिमान हो जाएगी, यानी कि वो घूमते रहेगी। जैसे आप देखते हैं ना बच्चे एक दूसरे के हाथ ऐसे तिरछा पकड़ ऐसे गोल गोल घूमते हैं, तो एक बच्चा दूसरे बच्चे पर उतने फोर्स लगाता जितना ये पहला बच्चा दूसरे पर लगा रहा है। तो परिणाम स्वरूप कहते हैं कि दोनों बच्चे गोल गोल एक घूमना शुरू कर देते हैं, ऐसे ऐसे घूमते हैं, आप खेल खेलते हैं ना बच्चे उस तरह से। उनमें से एक भी बच्चा देखा जरा जोर से खींचेगा तो जो जो जोर से खींचेगा उस तरफ गिर जाएगा। तो वही चीज यहाँ पर भी है कि सैटेलाइट क्या होती है, जिस जिस कारण वो न तो बाहर गिरती है न वो अंदर गिरती है, वो फल फलस्वरूप क्या होती है, एक वृत्ताकार कक्षा में गति करना शुरू कर देती है। तो वो जो एक नेचुरल फोर्स है, अगर ये फोर्स अगर नेचुरल फोर्स से ज्यादा हो जाए, ठीक है, अगर ज्यादा हो जाए तो ये सैटेलाइट अंतरिक्ष में कहीं खो जाएगा, अंतरिक्ष में चले जाएगा, फिर वो फिर पृथ्वी कक्षा में नहीं रहेगा। और या ये अभिकेंद्रीय बल जो अंदर की तरफ उसको फेंक रहा है, अगर वो ज्यादा हो जाए तो सैटेलाइट पृथ्वी में के अंदर गिर जाएगा, कि पृथ्वी में गिर जाएगा कहीं हमारी जमीन पर। तो यही कारण है कि जब वो इंसान यहाँ पर पहुँचता तो उस पर वही अभिकेंद्रीय बल कार्य करता है जो कि उसको अंदर की तरफ खींचता है। क्योंकि उस पर देखो सिंपल सी बात है, ये जो आदमी है वो सैटेलाइट की तरह उस पर उतना फोर्स तो है नहीं, उसका नेचुरल अपना फोर्स, तो वो क्या करता है, पृथ्वी उसको अपने अंदर तक खींच लेती है, यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल से और अभिकेंद्र बल के अधीन होते हुए वो इंसान दोबारा सेंटर की तरफ गिर जाएगा, यानी कि सेंटर की तरफ को वापस आ जाएगा, तो वो अंतरिक्ष में नहीं गिरेगा। हाँ, अगर इस अभिकेंद्र बल से ज़्यादा अगर इस इंसान का बल है कि इस पर इतनी, इसको इतनी जोर फेंका गया, यहाँ से, यहाँ से इस पर किसी पंप के थ्रू, किसी रॉकेट के थ्रू इसको जोर से फेंका गया, इतनी जोर से फेंका कि सेंटर को पार करते हुए यहाँ सीधा बाहर निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि जो लगाएगा फोर्स उस पर तोप के जरिए या किसी भी उसके पंप के जरिए, तो वो इतना तेज से बाहर निकलेगा कि अभिकेंद्र बल का मान इसके इस पर लगाए गए बल से क्या कम हो जाएगा, तो अभिकेंद्र बल उसको अंदर नहीं खींचेगा, उसको सीधे बाहर फेंक देगा। तो इस तरह से वो इंसान के वो अंतरिक्ष में चले जाएगा, अंतरिक्ष में गुम हो जाएगा। तो यही कारण है कि अगर हम पृथ्वी के दोनों तरफ छेद करके, मतलब एक तरफ छेद करते हुए अगर दोनों दूसरी तरफ एक Tunnel बना दें, तो उस Tunnel से यदि किसी इंसान को गुजारा जाए तो इंसान स्वतः बल से, नेचुरल रूप से, प्राकृतिक रूप से वो अंतरिक्ष में नहीं गिरेगा, वो वापस पृथ्वी के सेंटर यानी कि वापस पृथ्वी के केंद्र पर गिरेगा। तो Tunnel बनाने का में जो क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा है कि क्या होगा, तो यही होगा कि इंसान अंतरिक्ष में नहीं गिरेगा अगर वो नेचुरल बल से उसमें गति कर रहा है। अगर वो किसी एक्सटर्नल फोर्स के अधीन गति कर रहा है जो कि ज़्यादा है अभिकेंद्र बल से, तो, तो फिर अंतरिक्ष में चले जाएगा। तो दोस्तों, फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, यही रीजन था मैं जो बता रहा था आपको कि क्यों अंतरिक्ष में, सॉरी, पृथ्वी के दोनों तरफ Tunnel में अगर गतिमान हो कोई इंसान तो अंतरिक्ष में नहीं गिरता है। वो इस तरह को सिंपल सी बात, सैटेलाइट जब ये राउंड, जैसे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन भी है, जैसे आपने देखा कि इलेक्ट्रॉन क्या करता है, नाभिक, नाभिक जो होता है परमाणु को उसके चारों तरफ की गति करता है। अगर गति करता है, सेम गति करता है, क्योंकि उस पर जो लगाएगा फोर्स है वो इक्वल है अभी के अंदर, मतलब क्योंकि जो नाभिक है वो भी उसमें एक फोर्स लगा रहा है और इलेक्ट्रॉन का अपना नेचुरल फोर्स भी था, इसलिए वो कक्षा में घूमना शुरू कर देता है। दोनों में सीधे एक भी को ज़्यादा हो जाए, अगर वो नाभिक वाला ज़्यादा हो जाए तो वो नाभिक में गिर जाएगा और वो उसका जो एक्सटर्नल फोर्स पर कोई कार्य करे तो वो बाहर निकल जाएगा। तो यही कारण है कि इलेक्ट्रॉन भी क्या चारों दिशा में क्या करता है, मतलब वृत्ताकार कक्षा में गति करता है, जिस तरह से ये सैटेलाइट करता है। ठीक है, तो अभिकेंद्रीय बल के कारण क्या होता है, कोई भी उपग्रह क्या करता है, गति करता है, और यहां पर अभिकेंद्र बल क्या होता है, इस इंसान के नेचुरल फोर्स से क्या होता है, ज्यादा होता है, तो इसलिए वो इंसान को वापस अपने सेंटर की तरफ खींच लेता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर बोला कि अगर ये सैटेलाइट का खुद का फोर्स अगर इस अभिकेंद्र बल से कम हो, यानी कि अभिकेंद्र बल ज्यादा हो, तो ये सैटेलाइट क्या होगा, जमीन में गिर जाएगा, यानी सेंटर की तरफ जाएगा। जरूरी नहीं कि ठीक सेंटर भी गिरे, लेकिन खींचेगा वो अपनी पृथ्वी अपनी तरफ, तो पृथ्वी कहीं ना कहीं क्या होगा, गिर जाएगा। तो ये था इसका सॉल्यूशन कि अगर पृथ्वी के बीचों बीच एक छेद कर दिया जाए, एक Tunnel, एक सुरंग बना दी जाए और उसमें कोई अगर कूद जाए तो वो पृथ्वी के दूसरी तरफ नहीं जा पाएगा। क्यों नहीं जा पाएगा वो आपने देख लिया। तो उम्मीद करता हूं ये नॉलेज, ये ज्ञान आपको आज पता चल गया होगा कि पृथ्वी के अगर दोनों तरफ एक सुरंग बनाकर यदि आर पार निकला जाए तो क्या हम अंतरिक्ष में गिर सकते हैं? तो अंतरिक्ष में नहीं गिरा जा सकता अगर स्वतः चाल है, स्वतः गति से, स्वतः बल से अगर वो गति कर रहा है। तो उम्मीद करता हूँ video पसंद आएगा आपको। पसंद आए इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जो बच्चे, जो स्टूडेंट्स अभी हमारे चैनल पर नए हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि आज ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल पे जरूर क्लिक कर दें। जल्दी आऊंगा नए video में एक नए ज्ञान के साथ, एक नए क्वेश्चन के साथ। तब तक मुझे अनुमति दीजिए। धन्यवाद।